दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती हो या फिर UP TGT PGT या फिर कोई भी शिक्षक भर्ती, क्योंकि आप जानते हैं सभी शिक्षक भर्तियों के जो कार्य आपको देखने के लिए मिलेंगे वो आपके होंगे नए शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से। और वर्तमान में सरकार नए शिक्षा सेवा आयोग के नाम पर इन सभी भर्तियों को रोककर बैठी हुई है, चाहे वो TGT PGT की हो या फिर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन। ऐसे में अगर बात की जाए एक बड़ी अपडेट को लेकर जो कि संबंधित है नए शिक्षा सेवा आयोग के बारे में, तो यहाँ से जानकारी देखने के लिए मिली है कि नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर मीटिंग खत्म हो चुकी है, यानी कि नए शिक्षा सेवा आयोग के संबंध में मुख्यमंत्री स्तर की एक बैठक देखने के लिए मिली, जिसके अंदर नए शिक्षा सेवा आयोग, इसके साथ ही उसके अधिनियम और साथ ही साथ अध्यादेश को लेकर यहाँ से जो विचार विमर्श है वो देखने के लिए मिला। क्योंकि जितनी जल्दी नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन होगा उतनी ही जल्दी शिक्षक भर्तियों के प्रोसेस शुरू होंगे। तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन को लेकर कई अभ्यर्थियों के माध्यम से एक याचिका कोर्ट में भी दाखिल की गई थी, जिसके अंदर मांग की गई थी कि सरकार बेवजह भर्तियों को डिले कर रही है नए शिक्षा सेवा आयोग के नाम पर। अब इसी को लेकर जानकारी यहाँ पर देखने के लिए मिलती है, शिक्षा सेवा चयन आयोग के लिए जल्द आ सकता है अध्यादेश। हाई कोर्ट में अपर मुख्य सचिव ने इसको लेकर जानकारी दी है और आज इस मामले को लेकर सुनवाई भी होगी। जैसा कि नीचे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि उच्च शिक्षा विभाग ने अपर मुख्य सचिव महेंद्र प्रसाद अग्रवाल हाईकोर्ट में हल्फनामा दाखिल कर चुके हैं, जिसमें उनके माध्यम से कहा गया कि सभी चयन आयोगों के एकीकरण कर यहां से नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को बनाने के प्रति सरकार संवेदनशील है, जल्दी इसका अध्यादेश भी ला सकती है। उनके माध्यम से बताया गया कि बारह सदस्यीय समिति का गठन भी किया गया है और मंगलवार शाम को मुख्यमंत्री ने इस मुद्दे पर बैठक भी बुलाई है। मतलब ये है कि मंगलवार शाम को इस मुद्दे को लेकर बैठक बुलाई है। कल इसको लेकर दिन में सुनवाई देखने के लिए मिली थी और दिन में अपर मुख्य सचिव के माध्यम से एफिडेविट दाखिल किया गया था। ये बताया था कि आज शाम को बैठक होने वाली है और ये जो बैठक है वो हो चुकी है और बैठक खत्म भी हो चुकी है, जिसके बारे में मुख्यमंत्री स्तर की बैठक थी। देर शाम को बैठक हुई, इस वजह से ना तो इस बात इस मुद्दे को लेकर ज़्यादा कोई जानकारी अभी मिली है। शाम आते आते या तो इसको लेकर जानकारी समाचार पत्रों से मिलेगी, नहीं तो Online Adda For Study YouTube channel के माध्यम से अधिकारियों से जानकारी लेकर आप सभी को अवश्य बता दिया जाएगा, या फिर आज होने वाली सुनवाई के अंदर अपर मुख्य सचिव के माध्यम से इसको लेकर कोर्ट को भी जानकारी दे दी जाएगी। लेकिन फ़ायदा यह है कि आपको आज देर शाम तक किसी न किसी माध्यम से जानकारी अवश्य मिल जाएगी नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के बारे में, क्योंकि इस मामले को लेकर बहुत सारे अभ्यर्थी कोर्ट गए थे, जिनके माध्यम से बताया गया कि बहुत सारी ऐसी भर्तियां हैं जो कि बेवजह लटक रही हैं, नए शिक्षा सेवा आयोग के चलते उन भर्तियों को शुरू करवाया जाए, लेकिन उन भर्तियों के प्रोसेस शुरू नहीं हो पाए थे। हाईकोर्ट के माध्यम से नए शिक्षा सेवा आयोग के अधिनियम, इसके अलावा उसके अध्यादेश को लेकर पूछा गया तो अपर मुख्य सचिव के माध्यम से जानकारी दी गई है कि कल इस मुद्दे को लेकर एक हाई लेवल की बैठक होने वाली है मुख्यमंत्री योगी की अध्यक्षता के अंदर, और उसके बाद में नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर आपको अपडेट मिलेगी। अब ये बैठक खत्म हो चुकी है, देखना ये होगा कि बैठक के अंदर किन किन मुद्दों पर मोहर लगी है, चाहे वो नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती हो या फिर TGT PGT का मुद्दा, जिसके बारे में जानकारी आप सभी को यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगी। अगर बात की जाए न्यायमूर्ति अजीत कुमार महेंद्र से महेंद्र सिंह इस तीन अन्य याचिकाओं पर यह आदेश दिया है। याचियों की ओर से अधिवक्ता अनूप जो बर्नवाल हैं उनके माध्यम से कोर्ट में पेश होकर अपर मुख्य सचिव के एफिडेविट पर आपत्ति जताई है। कोर्ट ने बताया कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग 2019 का अध्यादेश बनकर तैयार है, लेकिन सरकार की अधिसूचना जारी नहीं कर रही है और यह UP सरकार मामले को लंबित रखने की रणनीति है, इसलिए नया अधिनियम लाने की बात कर रही है। कोर्ट ने मामले में अध्यादेश पारित करें या फिर कोर्ट ने मुख्यमंत्री की बैठक बुलाने की जानकारी मिलने के बाद में सुनवाई को एक दिन के लिए टाल दिया है। इसके पहले कोर्ट ने UP सरकार को जवाब दाखिल करने के लिए अंतिम मौका देते हुए उच्च शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव को तलब किया था और याचिका पर भर्ती प्रक्रिया पूरी करने की मांग को मांग की गई थी। फिलहाल अच्छी और खुशखबरी वाली अपडेट यही है कि नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर सीएम योगी की कल की तारीख में बैठक देखने के लिए मिली है और इसी बैठक के बाद से अब ये तय होगा कि आने वाले समय के अंदर चाहे वो प्राइमरी शिक्षक भर्ती हो या फिर इसके अलावा TGT PGT हो या इसके साथ साथ अगर बात की जाए नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन के बारे में, इसकी जानकारी आज आपको देर शाम तक अवश्य मिल जाएगी, चाहे वो कोर्ट के माध्यम से हो या फिर अधिकारियों के माध्यम से। बाकी जैसे ही कोई अपडेट निकलेगी तो सबसे पहले आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से बता दी जाएगी। आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कर देना। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT exam, इसके अलावा सीटों में वृद्धि को लेकर, क्योंकि ये मामला भी कहीं ना कहीं शासन स्तर पर लंबित है और लंबित होने की वजह भी नई शिक्षा सेवा आयोग है, जिसके बारे में जानकारी आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिलेगी। अगर बात की जाए TGT PGT को लेकर तो TGT PGT के पद चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर आवेदन के लिए तेरह लाख छात्रों से आवेदन मांगे गए थे। TGT PGT 2022 में चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों के सापेक्ष तकरीबन तेरह लाख अभ्यर्थी ने ऑनलाइन आवेदन प्राप्त हुए थे। आवेदन प्रक्रिया के करीब 10 महीने के बाद भी परीक्षा देखने के लिए नहीं मिली। इस बीच खाली होने वाले पदों के लिए इस भर्ती में शामिल करने पर मांग को लेकर छात्रों के माध्यम से यहाँ पे कहीं ना कहीं सदन में बताया भी गया था कि 16,000 से ज़्यादा जो पद हैं वो खाली हैं और इन पदों को जोड़ने के लिए पोर्टल खोलकर अधियाचन लेने की मांग की गई थी ताकि अधिक से अधिक प्रतियोगी छात्रों को चयन होने का अवसर मिल सके। प्रतियोगी छात्रों के माध्यम से इसको लेकर जानकारी नीचे देखने के लिए मिलती है कि उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की ओर से TGT PGT 2022 के विज्ञापन में पदों की संख्या काफ़ी कम है, जबकि रिक्त पदों की संख्या इससे ज़्यादा है। इसकी पुष्टि सदन में माध्यमिक शिक्षा मंत्री की ओर से की गई थी। अगर शिक्षा मंत्री के बयान को देखा जाए तो 16,000 से ज़्यादा ऐसे पद हैं जो TGT और PGT विद्यालयों के अंदर खाली पड़े हुए हैं और जब भर्ती का विज्ञापन निकाला जाता है तो सिर्फ चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर। अगर आपके पास 16,000 से ज़्यादा पद खाली हैं तो 16,000 पदों को भरा जाए। क्या सरकार छात्रों को रोजगार देना नहीं चाहती या फिर रोजगार देना चाहती है बार बार छोटे छोटे पदों वैकेंसी निकाल कर, जिससे कि सरकार का राजस्व बढ़ता रहे? क्या हो सकता है ये तो आप कमेंट करके बता ही देंगे। लेकिन शिक्षा मंत्री के बयान के मुताबिक 16,000 से ज़्यादा पद ऐसे हैं जो खाली पड़े हुए हैं। ऐसे में उन्होंने मांग की है कि इस भर्ती में रिक्त पदों को शामिल करने के लिए पोर्टल खोलकर विद्यालय में अधियाचन लिया जाना चाहिए। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग का गठन भी जल्द हो सके, उसका मुख्यालय प्रयागराज में बनाए जाने की मांग को लेकर महानिदेशक स्कूली शिक्षा से कहीं ना कहीं छात्रों के माध्यम से मुलाकात की गई और आयोग के गठन को लेकर यहाँ से वार्ता देखने के लिए मिली। अब महानिदेशक स्कूली शिक्षा से वार्ता तो हुई है, लेकिन जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि अगर नए शिक्षा सेवा आयोग को मंजूरी मिल जाती है, अध्यादेश ला दिया जाता है, आयोग का गठन हो जाता है, तो फिर ऐसे में चाहे वो आपकी TGT PGT भर्ती हो या फिर इसके साथ में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन, इन सभी के जो रास्ते हैं वो स्वतः साफ हो जाएंगे। और अच्छी और बड़ी अपडेट ये है कि आज इस मुद्दे को लेकर बहुत सारी जानकारी आप सभी को देर शाम तक मिलेगी, क्योंकि मीटिंग खत्म हो चुकी है। मंगलवार शाम को मीटिंग रखी गई थी। अगर कुछ पॉजिटिव चीज़ें होंगी तो सबसे पहले आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से बता दी जाएंगी। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.